नमस्कार, आप देख रहे हैं Livecities और आपके साथ मैं हूं वसीम। 24 सीटों पर बिहार विधान परिषद के चुनाव होने हैं। ऐसे में राजद ने 21 सीटों पर नामों की सूची जारी कर दी थी। हमने वो तस्वीरें आपको दिखाई हैं बाखूबी। एक सीट सीपीआई के खाते में गया भागलपुर का, मगर अब कांग्रेस जो लगातार ये कहते नजर आ रही थी कि तमाम 24 सीटों पर कांग्रेस भी अपने उम्मीदवारों को उतारेगी और कहीं ना कहीं जीत के लिए लगातार कांग्रेस ये कहते नजर आ रही थी कि जीत भी उन्हीं के झोली में होगी, जनता और जो जनप्रतिनिधि हैं वो उन पर विश्वास करेंगे। मगर अब कहीं ना कहीं कांग्रेस ने 8 सीटों पर उम्मीदवारों को हरी झंडी दे दी है। हम वो तमाम 8 सीटों पर कौन-कौन कांग्रेस के उम्मीदवार होंगे वो आपको बताएंगे, मगर इससे पहले आपको बता दें कि बिहार विधान परिषद के 24 सीटों पर चुनाव होने हैं और अब महागठबंधन में टूट हो चुका है। कांग्रेस ने तो इससे पहले ही कह दिया था कि कांग्रेस के बिना महागठबंधन नहीं और बिहार में महागठबंधन पहले ही टूट चुका है, यानी कि बिहार विधानसभा के उपचुनाव में ही महागठबंधन टूट चुका था। अब जब कांग्रेस ने 8 सीटों पर उम्मीदवारों को हरी झंडी दी है, कौन-कौन उम्मीदवार हैं वो हम आपको बताने जा रहे हैं। देखिए, कांग्रेस ने जिन 8 सीटों पर उम्मीदवारों को हरी झंडी दिखाई है, यानी कि साफ-साफ लफ्जों में कह दिया है कि आप चुनाव की तैयारी में जुट जाएं, यानी कि आप जो चुनावी मैदान है उसमें आप कूदें और जीत कांग्रेस को दर्ज कराएं। देखिए, कटिहार से सुनील कुमार यादव उम्मीदवार होंगे कांग्रेस के। पश्चिमी चंपारण से मोहम्मद अफाक अहमद उम्मीदवार होंगे कांग्रेस के। मधुबनी से सुबोध मंडल, बेगूसराय से राजीव कुमार जो कि जेडीयू विधायक डॉक्टर संजीव कुमार के भाई हैं, कांग्रेस ने इन, इन पर विश्वास जताया है और बेगूसराय से राजीव कुमार कांग्रेस के उम्मीदवार होंगे। सीतामढ़ी से श्रीमती नूरी बेगम, नूरी बेगम सीतामढ़ी से उम्मीदवार होंगी कांग्रेस की। सिवान से अशोक कुमार सिंह, मुजफ्फरपुर से अजय कुमार यादव, सारण से सुमित कुमार सिंह। ये 8 नाम हैं जिस पर कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व ने मोहर लगाया है। ये चुनावी मैदान में होंगे और कहीं ना कहीं एनडीए और राजद के उम्मीदवारों को सीधी सीधी टक्कर देते हुए नजर आएंगे। महागठबंधन में टूट पहले ही हो चुका था, अब एक बार फिर से कांग्रेस ने ऐलान किया कि तमाम सीटों पर कांग्रेस अपने उम्मीदवारों को उतारेगी और कहीं ना कहीं कांग्रेस के नेता यह भी कहते नजर आए कि राजद से ज्यादा जनाधार कांग्रेस का है, कांग्रेस राष्ट्रीय पार्टी है और राजद राज्य स्तर की पार्टी है, तो कहीं ना कहीं कांग्रेस भी अब सीधी भिड़ंत करने के लिए तैयार है। तमाम जो आठ नाम है जिसे शीर्ष नेतृत्व ने मोहर लगा दिया है, चुनावी मैदान में कांग्रेस उतारेगी, हमने वो तमाम नाम आपको बताए। अब देखने वाली बात यह होगी कि त्रिकोणीय लड़ाई में जीत किसके झोली में जाता है। 24 सीटों पर बिहार विधान परिषद के जो चुनाव होने हैं, राजद भी दमखम झोंक रही है, कांग्रेस ने भी अब कहीं ना कहीं तैयारियां जो है वो तेज कर दी हैं। और एनडीए की बात करें तो एनडीए ने भी साफ-साफ लफ्जों में कह दिया है कि जीत उनके ही झोली में होगी। खैर, Livecities के साथ बने रहें। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत सब्सक्राइब कर ले। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया।